नमस्कार मैं कपीज भला और आप देख रहे हैं उदैपूर खबर उदैपूर की सवीना थाना पुलिस ने CID क्राइम प्रांच जैपूर की सूचना पर एक बड़ी कारवाई को अंजाम देते वे थाना शेदर में आने वाले C.A. सरकल नेला तला पर आठ किलो वजनी और तीन फिट लंबा हातिदात बेचने की मनसा से गोम रहे C.R.P.F. में सब इस्पेक्टर राहूल मिना और एक यूती सहित पांच लोगों को गिरफतार किया है अतिरिक्त महानिदेशक पुलिस अपराद दिनेस M.M. ने बताया कि अंतराश्टी बजार में हातिदात की कीमत लगबग देड करोड रुपे है जिसे आरोपी तमिलनाडू के कोयम टूर चीले से हातिदात की तसक्री करने के तहत उदेपूर लाहेते पुलिस ने बताया कि आरोपी 25 वर्षी राहूल मिना पूत्र रमेश्चंद्र निवासी घडी थाना रामगड अलवर हाल नफरतगर दिल्ली 24 वर्षी अम्रस्य गुजर पुत्र दिन दयाल गुजर निवासी चुरुखेडा निवासी दोसा 25 वर्षी अरजुन सिंग मिना पूत्र रमेश्चंद्र मिना 31 वर्षी है संजय सिंग मिना पूत्र मुल्यराम मिना निवासी मिनापूर जीला भरतपूर सा थी बिहार के सिवान जीला हाल पालडी मिना थाना खो नागोरियान जैपूर निवासी रिटाशा पुत्री बलिस्टा सा के को गिरफ्तार किया है एडिजी दिने सेमें की जानकरी के अनुसार सी आरफियेप में सब इस्पेक्टर राहूल मिना गेंग का मुख्य सरगना है जो कश्मीर के सो पार में तेनात है गिरफ्त में आया आरोपियो परवन्य जीव अर्दिनियम के तहत कई धाराओं में मामला दर्ज किया है